मैं लेटकी दिखाता हूँ अब भाई यार ये क्या होग किया ओए होग किया पूरे कराची की सेर कर लियां आज हमने सुभान अल्ला भbersब आनला लोड़Heर龙, आपसर्थ वग आपक कर िननेजन्ट भड़तों वगर हम मिजदीन असलाम आलेकों वर्मत वराकात। वहाल हैं सब खेरियते माशाला लाइफ ची चल दी अच्छा आप देख रहूंगे मैं पता नहीं कहां एरान और किसके बॉर्डर पर आई या कहां पाड़ियों की चोटी पर आई या नहीं ऐसा कोई सीन निया भाई मैं खळा हूँ अभी कटी बाड़ी के बिल्कुल करीब मैं where और एकटी बाड़ी और मैं खळा हूँ यहां पर और मेरे सामने आप देख सकतें पूरा कराची है तो अभी हम यहां इफ्तार करने वाले हैं और यहां पर और भी मुक्तलिफ लोग आएं वाजीब अजीब से ठीक है उसाम भाई दूर छुप रहे हैं मुझसे ना असलाम अलेकुम भाई कहां जा रहो वाई कुछ नहीं करूंगा मैं यहां पर यार टेंशन क्यों ले रहो तो अभी हम यहां बैठते हैं जरा चादर बिछाते हैं यहां पर अच्छा जी तो अभी चादर बिछाते हैं आपना अच्छा जी यह इफ्तारी है मैं पतनी क्या क्या लिया है साहँ भाई ने लिया मेरे लिए ना अभी इसको रखते हैं आते बड़ा मज़ा आने वाला यार बड़ा सुकून वाला महौले पूरे यह कराची के उंची जगा पर इफ्तार यार कुछ ऐसा होगा सही है तो अभ कवर भी इतनी होगी हमारी को जैसे ही सीन होगा तो अभी तैयारी करें आखरत के लिए हैं यह यह आपको लेट कर दिखाता हूँ कि क्या सीन है भाई प्लैन चेंज होगी है हजरत ने कहा है यहां नहीं बैठना है हजरत कह रहे हैं कही और बैटना भी यह देखो कहा लेके आएंगे बस कह दिया तो कह दिया भाई हो जाएगा कुछ ना कुछ होई जाएगा दस मिनट रह गए हैं अफ्तारी में और अभी शुरू होने वाली माशालला से बड़ा जबरदस तीन है भाई तो भई देखेंएए यहाँ यह कुछ ऐसी जगह है पता नहीं क्या खराब तहीं मैं लेटकी दिखाता हूँ यह क्या हो गया आए वाई वीयाइप चपरदस थो गया अच्छा खाने में देखें क्या आज ये आली के पखोडे है केचप के गत्ती लोग है तो माशाला केचप है यह कह भाई बकरी के छोले हैं और रोल हैं समुसे हैं पापड़ी है यह अब्बू का वालेट है तो थोड़ी दिन में होने वाली बस पांच मिनट रह गए हैं यह सीन है कराची के सबसे उंचे मकाम पर अफ्तारी की आज आपक अब वह तो मज़े भी बता है यह आपको पड़े नहीं भाई रमदाने सारी ओरी है वैसे भी जब अल्लाप तो प्पीब जयता तो पढ़ जैना भाई पूरे कराची की सेयर कर लिया आज हमने सुभान अल्ला भई सुभान अल्ला ओहो बले बले भाई बले बले मजा आगि बिस्मिल्लाहिर्माले रहें इफ्तार हो गई है माशल्लाह से अभी शुरू करते हैं प्यूपियो आप प्यूपियों सुछानले अच्छा जी चमचा तो था नहीं आपको हमेशा की तरह हम कुछ ना कुछ भूल जाते हैं तो हमने इसी को चमच मना लिया अरे जाओ यार नमाश शरीव यहां से खरको तो अभी हम इसको खाते हैं बिस्मिल्लाह करंची करंची है बहुत मज़ेदार है लड़कें भी इतना अच्छा नहीं मना सकती है को सिलिए अच्छा तो हम यहां बैठे वे था ठीक है माशाल्ला स्तार समेट दी है अलहम रीप करी जा मघ्रिपके लिए मैंने गा उसामा को भाई नमाज में यही पढ़ ले तो हम यही पढ़ा देता हूं कैरें नहीं नहीं मस्जद जाएंगे मस्जद जाएंगे विचारी की थोड़ी सी हो रही है क्योंकि जगा यही है ना पहले के हालाद ठीक नहीं थे यहाँ पे तो यह सीन था अभी नफटार के बाद खाना कहा खाना है नमाज के बाद यह तो पता ही चलता है देखें क्या करते हैं चलो चलते हैं नमाज पर आजो बिसम ल्लाव अच्छा जी इफ्तार हो गई इफ्तार के बाद हम आया तवक्कल भी फिलाव पर ओए अबी अंदर चलते हैं आपको दिखाते हैं भी पिलाव में है क्या क्या यहां पर है फिलाव कर दो लड़के हैं एक ये बैठा वा और ए सब्क्रमाटर संटे हैं डरखTalk दोनों सही और दोनों भूके हैं तब याजत से भूके नहीं होते हैं जो बिल्कुल भूके बहुते हैं तो बता हो कितना आज और लिए आदा किलो एक क्लो आप खाले के राम से फक्ता फोच लो अगर बजिया अगर तासर हो जाए तुम ठाना ना उसे कर तरह ठीक है फिर कर दो पहले आदा किलो लिए लाने कर यार इतना पी फुक्के नहीं है तो में बिल्कुल फुका नंगा समझ लो नावाज शरी के यह देखो भई यह पिलाओ का मसा एक यह देखो गोपिलाओ के पिलाओ आ गया है इसमें ढले गई है थोड़ा सा मुर्ग मसल्णम ऑई जबरदस बई जबरदस अब इस बजबरदस अब इसको जबरदस अब इसको जरा म त्राइब करते हैं बिस्मिल्लाइब करता हूं अब है अब यह तो बहुत मज़े बाई और लिया जल्दी लिया जल्दी लिया हमें लिया आदा किलो लिया एक पॉल लिया जल्दी जल्दी लो बई एक और आगई और बोलो बादर साम भाई तुम तब्याद से भोके लग रहे हो